आज के इस वीडियो में हम लोग इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर में कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस देखेंगे और उनकी यूनिट्स क्या होती है इसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अगर हम लोग resistance की बात करें तो अगर हम एक कंडक्टर लें और इस कंडक्टर की हमने क्या ली है, एक लेंथ L ली है और इसका क्रॉस सेक्शन area A लिया है। अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कितना है, A। इसका resistance क्या होगा, R। अगर हम इस कंडक्टर की लेंथ को क्या कर दें, इंक्रीज कर दें, लेंथ को क्या कर दिया हमने, इंक्रीज कर दिया, तो अब क्या होगा कि इसकी जो resistance होगा इस कंडक्टर का वो क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। मीन्स अगर हमने लेंथ को क्या कर दिया, इंक्रीज कर दिया, लेंथ की वैल्यू को अगर हमने इंक्रीज कर दी तो आर भी क्या होता है हमारा, इंक्रीज होता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, R is directly proportional to L। अब अगर हम ये जो कंडक्टर है हमारा, इस कंडक्टर का जो क्रॉस सेक्शन area है उसको अगर हमने इंक्रीज कर दिया और लेंथ वही रहने दी, क्रॉस सेक्शन area अगर हमने इंक्रीज कर दिया तो अब क्या होगा, जो इसका resistance होगा इस कंडक्टर का वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो resistance है वो area के क्या होता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट होगा। कहने का मतलब क्या हुआ, अगर हम इस कंडक्टर की लेंथ को इंक्रीज करेंगे तो resistance भी क्या होगा हमारा, इंक्रीज करेगा, और अगर हम लेंथ को डिक्रीज करेंगे तो resistance भी क्या होगा, डिक्रीज होगा। ठीक इसी तरीके से अगर हम area की बात करें, अगर हम area को इंक्रीज कर रहे हैं तो इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट होने के कारण हमारा resistance क्या होगा, डिक्रीज करेगा। तो यहाँ से हम ये समझ जाते हैं कि जो हमारा आर है वो आर क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, अगर दोनों को कंबाइन कर दें ये हो जाएगा। और हम इसको ये भी लिख सकते हैं that is R equal to, एक कांस्टेंट्स हम लाएंगे रो एल अपॉन ए। और यहाँ पे ये जो रो है हमारा, ये जो कांस्टेंट यूज़ किया है, इस रो को हम लोग कहते हैं, ये जो रो है इसको हम लोग कहते हैं स्पेसिफिक resistance, या इसको हिंदी में कहते हैं विशिष्ट प्रतिरोध। तो अब हम लोग देखते हैं कि ये फॉर्मूला आर क्या होता है, resistivity क्या होती है, इसके बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। तो हम लोगों ने बेसिक फॉर्मूला पढ़ा है एक करंट और ड्रिफ्ट वेलोसिटी में relation, that is I equal to N E A V D, जहाँ पे वी डी क्या है आपकी ड्रिफ्ट वेलोसिटी। और ओम्स लॉ हमने पढ़ा है, ओम्स लॉ क्या बताता है, V equal to I R। अब हमने क्या किया, यहाँ पे I की वैल्यू को पुटअप कर दिया, तो I, V बराबर क्या हो जाएगा, N E A V D times R।
और हम लोगों ने V और E में relation पता है, V बराबर क्या होता है, E इंटू L, जहाँ पे L क्या है, लेंथ ऑफ ए कंडक्टर। तो यहाँ पे हम V की वैल्यू को पुटअप कर देंगे तो V बराबर क्या हो जाएगा, E into L equal to N E A V D times R. V D का एक फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा था, V D equal to आया था हमारा ड्रिफ्ट वेलोसिटी का जो relation आया था, that is small E E tau upon M, ये हमारा आया था ड्रिफ्ट वेलोसिटी का फॉर्मूला। अब इस फॉर्मूले को भी हम कहाँ रख देंगे, यहाँ पे पुटअप कर देंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा E L equal to N E A E E upon M tau R. अब यहाँ पे देखो ई से ई क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहाँ पे आ जाएगा L equal to N E square A tau R upon M. अब हम क्या करेंगे, आर को क्या है लेफ्ट हैंड साइड पे ले आएंगे। तो आर को हमने लेफ्ट हैंड साइड में रखा तो क्या हो जाएगा, M L whole upon N E square, हम क्या लिखेंगे, टाउ ए। तो अगर हम ये फॉर्मूला यहाँ पे देखें जो आर की वैल्यू हमने निकाली थी, अगर हम इसको और इसको अगर हम कंपेयर करें तो कंपेयर करके पाएंगे कि यहाँ से हमारी जो रो की वैल्यू आएगी तो रो क्या हो जाएगा हमारा M upon N E square tau. L upon A को अगर हम कंपेयर करेंगे तो एल अपॉन ए की, की जगह पे यहाँ पे जो हमारा एम है एन ई स्क्वायर टाउ, ये किसकी वैल्यू बताएगा, रो की वैल्यू, resistivity की वैल्यू। तो यहाँ पे अगर हम ये जो दो फॉर्मूले देख रहे हैं, एक आर का फॉर्मूला आया हमारा और एक रो का फॉर्मूला आया, इन दो फॉर्मूले को अगर हम ध्यान से देखें तो जो आर है वो तो हमारा लेंथ पे डिपेंड कर रहा है और एरिया पे डिपेंड कर रहा है। लेंथ इंक्रीज कर, लेंथ चेंज कर रहे हैं, डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट है, एरिया इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट है। लेकिन अगर हम रो की बात करें, resistivity की बात करें या विशिष्ट प्रतिरोध की बात करें, तो इसमें क्या आ रहा है, राइट हैंड साइड में एम, मास ये तो कांस्टेंट रहेगा, चार्ज भी हमारे क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। एन क्या है हमारा, number of electron in the volume of conductor, volume मतलब इस कंडक्टर के यूनिट वॉल्यूम में नंबर ऑफ चार्ज है। तो ये भी क्या होगा, अकॉर्डिंग टू मटेरियल क्या होगा, ये वेरिएट करेगा। और टाउ भी क्या है हमारा, ये टेम्परेचर डिपेंडेंट होगा। तो इस तरीके से हम क्या देखते हैं कि जो मेरा रो है वो एक मटेरियल प्रॉपर्टी की तरफ जा रहा है।
जो आर है हमारा वो एक ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी हो गई कि अगर हमने उसका शेप, लेंथ और एरिया अगर हम चेंज कर रहे हैं तो उस हिसाब से आर की वैल्यू क्या हो रही थी, चेंज हो रही थी। लेकिन जो रो है, रो की वैल्यू क्या हो रही है, मटेरियल की प्रॉपर्टी पे डिपेंड कर रहा है। तो यहाँ पे कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चंस पूछा जाता है कि अगर हमने किसी कंडक्टर की लेंथ को या एरिया को चेंज किया तो क्या उसकी resistivity या उसकी प्रति, विशेष प्रतिरोध पे कोई प्रभाव पड़ेगा, तो उसका आंसर होगा नहीं। अब अगर हम यूनिट की बात करें तो यूनिट आर की यूनिट हम लोग क्या होती है, आर को हम लोग ओम, इसकी यूनिट होती है ओम, ठीक है, और इसको हम लोग ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं। और अगर हम रो की यूनिट लिखना चाहें, रो बराबर हो जाएगा आर ए अपॉन एल, तो यहाँ पे एरिया की यूनिट होती है मीटर स्क्वायर और लेंथ की यूनिट होती है मीटर, तो एक मीटर से ये मीटर कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओम मीटर क्या हो गई इसकी यूनिट। तो resistivity की जो यूनिट होती है वो क्या होती है, ओम मीटर। अब हम लोग बात करते हैं चालकत्व की, ठीक है, अगेन वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है ये, ठीक है। चालकत्व को हम लोग इंग्लिश में कहते हैं conductance, conductance, और इसको हम लोग जो रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल जी से। और conductance क्या होता है, जी जो होता है वो आर के रेसिप्रोकल होता है, मतलब जी आर जितना अधिक होगा जी उतना ही कम होगा, और अगर आर की वैल्यू क्या होगी, कम होगी, तो जी की वैल्यू क्या होगी, ज़्यादा होगी। कहने का मतलब क्या है, जो हमारा आर है, आर एक तरीके से आर जितना इंक्रीज होगा, जितना ज़्यादा होगा, वो क्या बताएगा, वो उतना ही अच्छा इंसुलेटर होगा, ठीक है, वो उतना ही अच्छा इंसुलेटर होगा। और जी जितना अच्छा होगा वो उतना ही अच्छा कंडक्टर होगा। क्लियर है। अब हम लोग बात करते हैं कि इसकी यूनिट क्या होगी। तो इसकी अगर हम लोग यूनिट की बात करें तो इसकी यूनिट होगी ओम इनवर्स, और इसका एक और दूसरी यूनिट होती है उसको हम लोग कहते हैं सीमेन। सीमेन भी क्या है, इसकी एक यूनिट है, और इसको हम लोग एस से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक जिस तरीके से resistance की resistivity होती है उसी तरीके से conductance की, की भी conductivity होती है, चालकत्व की भी चालकता होती है। तो अब जो नेक्स्ट है हमारा टॉपिक वो है चालकता, इसको इंग्लिश में कहते हैं हम लोग conductivity, और इसका हम लोग सिग्मा से रिप्रेजेंट करते हैं। और ये क्या होता है, वन बाई रो। ये क्या होता है, resistivity का अपोजिट होता है, उल्टा होता है, ठीक है। इसका अगर resistivity इंक्रीज करेंगे तो यहाँ पे इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। और अगर इसकी वैल्यू को हम लोग डिक्रीज करेंगे तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। और अगर हम इसकी यूनिट की बात करें तो इसकी यूनिट क्या होगी हमारी, इसकी यूनिट होती है सीमेन मीटर इनवर्स। अब इसकी यूनिट कैसे आएगी देखो एक बार, जो हमारा रो होता है आर इक्वल टू क्या था, रो L अपॉन A. तो आर को हम लोग वन अपॉन जी लिख सकते हैं। तो यहाँ से क्या हो गया, रो L अपॉन A, ठीक है। अब हम लोग यूनिट के टर्म्स में लिख देते हैं। ये जो हमारा conductance है, इस जी की यूनिट होती है हमारी सीमेन, तो इसको हमने वन अपॉन एस लिख लिया। रो की यूनिट यहाँ पे ऐसे ही रखा और इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे मीटर हो गया और यहाँ पे क्या हो गया, मीटर स्क्वायर, तो यहाँ मीटर से मीटर स्क्वायर कैंसिल हो गया। तो अब यहाँ पे रो की यूनिट आ गई मीटर अपॉन सीमेन, ठीक है। लेकिन अब हमें यूनिट किसकी चाहिए, वन अपॉन रो की। तो वन अपॉन रो की जो यूनिट होगी, वन अपॉन रो की जो यूनिट होगी वो होगी siemen upon metre. It means ये क्या हो जाएगा, सीमेन मीटर इनवर्स। तो ये क्या हो गई, चालकता की यूनिट। ये हो गया इसके निकालने का तरीका, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो था। आज के इस वीडियो में हम लोगों ने प्रतिरोध पढ़ा, प्रतिरोधकता पढ़ी, चालक पढ़ा और उसकी चालकता पढ़ी, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस थी इनकी और इसके यूनिट्स बहुत बार एग्जाम्स में आता है, वन मार्क्स टू मार्क्स का, इसको ध्यान से देखिएगा। Thank you very much.
If you like this video, please click subscribe to watch more such videos. Thanks for watching.